तो हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल एग्ज़ाम नगरी में। आ, अगर आप इस चैनल पे न्यू हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट कर देना एंड लाइक ज़रूर करना। एंड फॉर मोर वीडियोस आपको इसको बेल आइकॉन को भी दबाना है, जिससे कि आपको नोटिफिकेशन आ जाएगी जब जब ये वीडियो कोई ना कोई वीडियो इस चैनल पे अपलोड होगी। तो शुरू करते हैं आ, अपने आज क्या करने वाले हैं हम मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे जो एग्ज़ाम में आ, जिनके बहुत चांसेस हैं आने के, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। ये आप इसे एक तरह का टेस्ट समझ लेना, जैसे ही आपको क्वेश्चंस अगर आपको आता है तो कमेंट्स बॉक्स में इसका रिप्लाई दे देना, यानी कि आंसर आप सबमिट कर देना अपना, अगर आपको क्वेश्चंस का आंसर पता है तो। विदाउट आंसर का वेट करें, आपको कमेंट कर देना, जिससे कि मुझे ये पता चले कि हाँ आपको ये क्वेश्चंस आता था और आपको अपने ही आपके लिए भी रिवीजन हो जाएगी, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। हड़प्पा सभ्यता की खोज किसने की थी? ठीक है, आपको टेन सेकेंड का टाइम दूंगी, आप खुद सोचना, आपको पता हो तो आप अपने पास आंसर रखना और कमेंट्स बॉक्स में आंसर टाइप कर देना। तो हड़प्पा सभ्यता की खोज किसने की थी, जो टॉपिक है ये काफ़ी ज़्यादा एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि हर क्वेश्चन हर हर एग्ज़ाम में ये क्वेश्चंस आना ही होता है, चाहे वो क्वेश्चंस को बदल दे, बस इस हड़प्पा सभ्यता के जो क्वेश्चंस हैं वो काफ़ी ज़्यादा एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं। तो क्वेश्चन इसका ऑप्शन देखेंगे, दयाराम साहनी ने, रखाल दास बनर्जी ने, या एम एम वत्स ने, या अन्य ने। ठीक है, तो इसका जो आंसर है वो है रखाल दास बनर्जी साहनी ने, सॉरी दयाराम साहनी ने। वह शासक जिसने एक सच्चे जैन मुनि की तरह उपवास के द्वारा शरीर त्याग दिया, कौन था? तो क्वेश्चन नंबर दो, यानी कि जिसने जैन मुनि की तरह उपवास के द्वारा शरीर त्याग दिया, तो इसका आंसर हो जाएगा, क्वेश्चन पढ़ लेते हैं पहले हम, उसके ऑप्शन ले लेते हैं, बिंदुसार, अशोक, चंद्रगुप्त मौर्य या अन्य। तो टेन सेकेंड का टाइम आपके पास, सोच लो, उसके बाद आप आंसर बताना। तो इसका सही आंसर है चंद्रगुप्त मौर्य का सही ऑप्शन है चंद्रगुप्त मौर्य। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाते हैं हम। तराइन का प्रथम युद्ध किसने मद किसने लड़ा या किसके मध्य लड़ा गया? तो ऑप्शन पढ़ लेते हैं हम, मोहम्मद।